कभी-कभी ऐसा होता है कि काम करके हम इतना ज़्यादा थक जाते हैं कि रात होते होते ऐसा लगता है कि आज खाना ना बनाना पड़े। ऐसे में याद आता है कि क्या बनाएं कि फटाफट से बन के तैयार हो जाए, समय ज़्यादा ना लगे और मेहनत भी ना लगे। तो आज की रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। कुकर में सभी चीज़ों को डाल के फटाफट से बना लेंगे। एक कप यहाँ पे मैंने बासमती चावल लिया है, चाहे तो आप नॉर्मल चावल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चावल को यहाँ पे आप दो तीन पानी अच्छे से धो लीजिए, एक्स्ट्रा पानी निकाल के एक तरफ रख दीजिए। गैस ऑन कर लेंगे और कुकर को चढ़ा के कुकर को हल्का सा गर्म करेंगे। चार से पाँच चम्मच यहाँ पे हम तेल डाल देंगे और तेल को हल्का सा गर्म कर लेंगे। चाहे तो यहाँ पे आप घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तड़के में यहाँ पे एक तेज पत्ता तोड़ के डाल देंगे। थोड़ा सा डालेंगे दालचीनी का टुकड़ा, आधा छोटा चम्मच साबुत जीरा, चार से पाँच यहाँ पे हम लौंग डालेंगे और दो छोटी इलायची को आगे से खोल के डालेंगे। तेल में इलायची फट जाती है अगर खोला ना जाए आगे से उसे तो। तड़का यहाँ पे चटकने लगा है। अब आप यहाँ पे एक बड़े आकार का प्याज काट के डाल दीजिए और इसी के साथ चार से पाँच हरी मिर्ची डाल देंगे। यहाँ पे हमें करनी है प्याज की भुनाई, तो गैस का आंच तेज कर दें और फटाफट से प्याज को भून लें। बीच-बीच में चलाते रहिएगा ताकि प्याज बिल्कुल भी जले ना। थोड़ी ही देर में देखिए प्याज यहाँ पे हल्का सा सॉफ्ट हो गया है, बहुत ज़्यादा यहाँ पे ब्राउन नहीं करना है क्योंकि यहाँ पे हमें डालना है अदरक लहसुन। दरदरा कूट के मैंने डाला है, पाँच छः लहसुन की कलियाँ ले ली थी, आधा इंच अदरक का टुकड़ा। चाहे तो आप इसे बारीक बारीक काट के भी डाल सकते हैं। तो जो लोग बैचलर हैं वो लोग भी इसे बहुत आसानी से बना के तैयार कर लेंगे। अदरक लहसुन डालने के बाद बस तीस से चालीस सेकंड तक प्याज के साथ भून लेंगे तो अदरक लहसुन के कच्चेपन का टेस्ट निकल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आप दो मीडियम आकार के कटे हुए टमाटर डाल दें और गैस का आंच धीमा कर दें। स्वाद के अनुसार नमक डाल दें। तो मैंने यहाँ पे दो छोटे चम्मच नमक डाले हैं। एक छोटा चम्मच यहाँ पे मैं हल्दी पाउडर डाल रही हूँ। आप अपनी आवश्यकता अनुसार हल्दी डाल सकते हैं क्योंकि कोई-कोई हल्दी ना कम पीली होती है तो ज़्यादा डालना पड़ जाता है। एक छोटा चम्मच यहाँ पे हम धनिया पाउडर डालेंगे और एक छोटा चम्मच भर के डालेंगे बिरयानी मसाला पाउडर। इससे बहुत अच्छा तहरी में टेस्ट आता है और बहुत ज़्यादा यहाँ पे मैंने मसाले नहीं डाले हैं, बस थोड़े से ही इन मसालों का इस्तेमाल किया है मैंने। थोड़े से मसालों से ही ये जो सोयाबीन तहरी है बहुत टेस्टी बन के तैयार होती है। तो मसालों को यहाँ पे हम थोड़ा सा पका लेंगे। तो दो मिनट यहाँ पे मैंने मसालों को भून लिया है, टमाटर भी अच्छे सॉफ्ट हो गए हैं। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ आलू। एक बड़े आकार का आलू यहाँ पे मैं काट के डाल रही हूँ और एक कटोरी मैंने सोयाबीन लिया था, उसे मैंने पानी में, गर्म पानी में भिगो के रख दिया था। उसके बाद निचोड़ के जितना एक्स्ट्रा पानी था उसे हटा दिया है। सोयाबीन देखिए कितने अच्छे से फूल गया है। नॉर्मली जब हम सोयाबीन की तहरी बनाते हैं तो सोयाबीन को भून के डालते हैं, लेकिन इसमें हम बिना भुने सोयाबीन का इस्तेमाल करेंगे और इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है। सोयाबीन बहुत अच्छे सॉफ्ट रहते हैं और फ्लेवर भी इसके अंदर तक जाता है।
तो आपको दूसरा बर्तन करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि सोयाबीन को पहले हम कढ़ाई में भुनेंगे उसके बाद इसमें डालेंगे। तो मसाले के साथ सब्जी अच्छे से भुन गई है। डेढ़ दो मिनट मीडियम आंच में भून लेंगे ना तो सारे जो फ्लेवर हैं वो इसके अंदर तक जाएंगे। अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर डाल रही हूँ क्योंकि हरी मिर्ची जो थी वो ज़्यादा स्पाइसी नहीं थी। अगर चाहें तो आप सिर्फ हरी मिर्ची का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ये टोटली आपकी चॉइस है। चावल को अगर आप पहले से धो के रखते हैं ना तो चावल आपके बहुत अच्छे सॉफ्ट और खिले-खिले बनते हैं। तो यहाँ पे आप चावल डाल दें और सभी चीज़ों के साथ इसे मिक्स करके एक मिनट भून लें। चावल बहुत सॉफ्ट होते हैं तो इसे हल्के हाथ से चलाइएगा, जल्दी जल्दी मत चलाइएगा, नहीं तो चावल टूट जाएंगे और टूट जाएंगे तो देखने में अच्छे नहीं लगेंगे। अब आप यहाँ पे पानी डाल दीजिए। तो जिस गिलास से आपने चावल नापा था उसी गिलास से आपको पानी डालना है। एक गिलास चावल के लिए यहाँ पे आपको पूरे डेढ़ गिलास पानी का इस्तेमाल करना है। ताज़ा बारीक कटी हुई हरी धनिया के पत्ते डाल के मिक्स कर लेंगे। कुकर का ढक्कन लगा के मीडियम आंच पे बस इसमें एक सीटी लगने के लिए छोड़ देंगे। सीटी लगने के बाद आप गैस बंद कर दें और जब कुकर का प्रेशर निकल जाए उसके बाद ढक्कन खोलें। अब आपको यहाँ पे एक काम करना है कि चावल को मिला लेना है। अगर आप इसे मिक्स नहीं करेंगे तो बीज और नीचे के जो चावल होते हैं ना वो ओवर कुक हो जाते हैं। कुकर काफ़ी गर्म होता है, बहुत ज़्यादा इसके अंदर स्टीम होता है, जिसकी वजह से नीचे वाले चावल टूटने लग जाते हैं, गीले गीले से हो जाते हैं। तो एक बार मिक्स करके इसे आधा कवर करके 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे तो चावल का एक एक दाना आपका खिला खिला होगा। तो इन छोटी-छोटी बातों का अगर ध्यान रख लेंगे ना तो आप बहुत अच्छी तहरी घर में बना के तैयार कर पाएंगे, वो भी मात्र 15 मिनट में। तो इसे फटाफट से सर्व कर लेते हैं और देखिए चावल का जो एक-एक दाना है बिल्कुल खिला-खिला है, बिल्कुल भी टूटे नहीं है चावल और देखने में कितना अच्छा लग रहा है। कम मसाले में बहुत ही स्वादिष्ट हमारी सोयाबीन आलू की ये तहरी बनके तैयार हुई है। और सोने पे सुहागा वाली बात तब होती है जब तहरी के साथ बूंदी का रायता मिल जाए। तो रायता मैंने पहले ही बना के रख लिया था, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है एंड स्क्रीन में डाल दिया, वहाँ से क्लिक करके आप देख सकते हैं। रेसिपी पसंद आए तो फ्रेंड्स फैमिली में शेयर कीजिएगा। तो मैं फटाफट से टेस्ट करके भी देख लेती हूँ, भाई इतनी मेहनत की है तो स्वाद तो चखना बनता है ना। तो सच में ये बहुत टेस्टी बनी है। वैसे खुद की तारीफ़ कैसे करूँ, आप ट्राई कीजिएगा और आपको पसंद आए तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।